है एलो स्टूदेंट्स कैसे हो आप सब हम 7.1 के एट कोशन पर आगे क्या कह रहा है एट कोशन कह रहा है इसमें एक लाइन है जिसके डिस्टेंस कितने दे रखिया है 10 सेंटिमेटर दे रहे है क्या करा है कोशन में कह रहा है कि find the value of y value of i है distance कितना दे रखिया दस यूनिट दे रखिया और points क्या है P points है एक पी points है और दूसर वाला q points है ठीक है दो points जो है P और q points है और जिसके distance कितने दे रखिया है जिसके distance है 10 cm 10 cm लगा लो या unit लगा लो कुछ भी लगा लो आपको निकालना है ये सारी चीज़े है ना तो सबसे पहले पी points है और q points है पी points के क्या है 2 और minus 3 और ये 10 और y है 10 y तो हमें पता है formula P q equals to 10 units दे रखा है येस या नो जब 10 units दे रखा है तो हमें distance formula लगाना है या इसको P square कर दो दोनों तरफे square कर देते हैं तो यह कितना हो जागा इसका भी square plus y2 minus y1 equals 200 अब हमें इसकी value substitute कर देनी है x2 x2 10 minus 2 और यहां पे क्या हुआ y minus minus क्या हो जागा plus हो जागा 3 plus 3 और equals to 100 यह 8 square और यहां कितना हुआ 3 plus 2 y plus 3 whole square यह हो जागा 64 और यह हो जागा y square then इसका होगा 9 then हो जागा 6 y equals to 100 तो अब इसको values सारी values इसे साइड में ले आते हैं y square then 6 y यह 9 64 और 9 कितना हो जागा 6 यह 73 और यह equals to 0 y equals to 6 y y square plus 6 y then इसमें minus 27 आजाएगा ठीक है minus 27 equals to 0 अब मिडल टर्म स्प्रेटिंग करेंगे मिडल टर्म स्प्रेटिंग में किसके किसके ट्रकूर हो जाएगे इस तरह इस नो 9 x 9 y minus 3 y minus 27 equals to 0 अब इसमें से है किरेज है जब में क्वाइए तो य हुआ मायनस 3 य है य ह voltar स्पलेटिंग घ्रीश्यरा वी जी ठीक है यह value होगी हमें पता चल गया है ना हमें y की value क्या क्या मिली है y की value एक क्या मिली है 3 और दूसरा क्या है minus 9 यह value कोई दिक्कत है तो बता दो भई यहां तक बाद समझ भाई कोई दिक्कत भी आएगी तो आप comment box में comment कर सकते हैं और मैं उसका reply करूँगा और जरूर पढ़ी तो आपको whatsapp पे भी add करूँगा ठीक है आजाते हैं बई next question पर इसमें क्या कह रहा है if q q एक point है 0 और 1 है इसमें coordinates इसमें FC सा 0 है और coordinates 1 है is the equidistance from यह equidistance है कहां से खहां तक P से P और Q, R P P और R पे equidistance है कौन Q, Q एक point है और इसमें x की value find out करनी है क्योंकि x यहां पर दे रखा है इस point में और Q R की value निकालनी है और P R की value निकालनी है तो सबसे पहले हमें कैसे क्या solve करना पढ़ेगा यह check कर लेते हैं करना नहीं पढ़ेगी एक line इस line में सबसे पहला point है कि सबसे पहला point है कि दूसरा point और equidistance वाला point है equal equidistance एक है पी दूसरा है R और इसके बाद बीच में Q है तो यह 5 और minus 3 और यह है R है X और 6 और 0 और 1 हमें पता है PQ equals to PR है हमें equidistance है PQ और RQ बराबर है PQ और RQ बराबर है given है PQ equals to RQ अगर मैं इसका square करूं तो यह भी बराबर होगा square करूं मैं इसका तो यह भी बराबर होगा तो square वाला formula हट जाएगा अब हम इसकी values निकाल देते हैं तो 0 minus 5 0 minus 5 plus 1 plus 3 calls कर इस पर अगले वाले में QR का देखते है QR की value जाए X minus 0 then इसका होगा 6 minus 1 यह 5 हुआ 5 का 25 क्योंकि 5 होगा 25 square होगे और इसका होगा 4 4 होजागापस और इसका 16 और यहाँ पर X X minus 0 है तो X square और यहाँ पर क्या आया 4, 5, 25 25 और 25 cancel out होगे अब क्या बचास यह है अब अगर मैं दूसरे साइट में shift करता हूँ square रोग को तो क्या होगा X equals to plus minus 4 ठीक है ठीक होगे अब हमें अब होगे PR की value 5, 4 minus 5 4 minus 5 ठीक है और अगले वाल यहाँ क्या है अब होगे अब होगे अब होगे अब अगले वाले में हमने X माना था positive X X को 4 positive माना था तब अब negative 4 मानेंगे तब क्या होगा negative 4 मानेंगे तब क्या होगा तो हम इसकी value PR PR की value निकालते हैं पहले PR की बस जो भी value है बस वहाँ पर 4 4 की जगह पर minus 4 होगे minus 4 minus 4 minus 5 then plus इसका होगा 6 plus 3 यह हो जाएगा 9 यहां पर भी 9 यहां पर भी 9 180 180 162 यह हो जाएगा और 99 root 2 units अब अगले बाल में क्या निकाल हूँ QR QR की value में क्या है जहाँ पर भी यह 4 है वहाँ पर minus 4 रखते हैं minus 4 अगले वाल में QR वाल में minus 4 0 और क्या था 6 और 1 plus minus 6 और 1 इसके बाद इसका रिजल्ट के आएगा 16 16 plus 25 यह 41 unit square ठीक है यह हम पता चल गया तो यह अंसर है सबसे पहले हम में क्या पुछाता है इसकी वेल्व कुछी थी ये वाला पॉइंट है 3 और 6 है और अग्ला है माइनस 3 और 4 है ठीक है तो हम पॉइंट लेते हैं तो सबसे पहला पॉइंट है हमने इक्रे डिस्ट्टेंस जो बोला है पहले A ले लेते हैं इसको और दूसरा वाला पॉइंट B और ये C है C वाला पॉइंट A A है 3 और 6 और यहां पर माइनस 3 और 4 हैं ये X और Y हमें पता एक क्यों डिस्टेंस है A C इक्वाल टू B C अगर मैं इसके स्क्यार कर दू तो रूट हट जाएगा फॉर्मले में से क्योंकि मैंने पहले लेक्षर में ही बता रखा आपको यहां पर हमने अटा दिया और हमाने पास में क्या है फॉर्मले में X X माइनस 3 देन Y माइनस 6 अगले वाले में क्या है माइनस 3 माइनस X प्लस 4 माइनस Y अब यहां पर एक बार बता देता हूँ जब भी कभी भी पात होगी X प्लस 3 का वोल स्क्यार करना हो तो ऐसे भी कर सकता हो माइनस 3 और माइनस स्क्यार को दोनों सेम होता है पर करके देख लेना ठीक है अब यहां पर हम वैलो निकालना शुरू कर देते हैं तो यहां X कर यह 9 और यह हो जाएगा 6X माइनस ना तो माइनस होगा यहां पर Y और यह 36 यहां पर क्या होगा माइनस 12Y पर लिए वाले में क्या होगा 9 है तो X देन 9 देन 6 X अगला लोग 16 देन Y देन 8Y ठीक है X इसकर गाएगा पहले यह कैंसल आट और यह कैंसल आट Y से Y वाला ठीक है 9 X और यह माइनस 6X माइनस 12Y एक पर स्थू छत्तिस और यह कितना हो जाएगा प्लस एन तालिस तो 6X माइनस 8Y माइनस यह हो जागा 25 प्लस 25 सबको एक साइड में सिफ्ट करो माइनस 6X माइनस 12Y माइनस 6X प्लस 8Y दूसरे वाले साइड में सिफ्ट करो इसको 25 माइनस 10 तालिस यह हो जाएगा माइनस 12X यह हो गया माइनस 4Y और माइनस 4 को कॉमन लिल गया तो क्या होगा 3X प्लस Y इक्वास तो माइनस 20 3X प्लस Y इक्वास तो 20 माइनस 20 दिवाइड बाइ माइनस 4 यह कैंसल आउट होगा 20 3X प्लस Y इक्वास तो 5 किये हुआ यह हुआ वैल्यू यह हमारे रिलेशन आगे है रिलेशन पूछा है इसमें कोई वैल्यू नहीं पूछा क्या पूछा है रिलेशन विट भी रिलेशन निकालने के लिए बताया तब तो हमने क्या बताते है रिलेशन निकालते है ना यह पूछ आते को relation between x and y x and y relation निकालने के बोला है और हमने जो की निकालते हैं क्यां बात समझागी तो हमारी बातें यहां त्रीर हो जाती है बाई exercise फिनिश हो गई अच्छे से practice करो जो भी doubt हो comment box में comment कीजिए और मैं उसका solution दुआ हूँ दान्य बाद